खलारी परखंड छेतर के पुरानी राय जहरखंडि मंदर जीतिया मेला मैदान में भासा संघर समीती की एक बैठक हुई इस बैठक में जार्खन के सरकार के द्वारा धनबाद वोकारों में भोजपूरी मगही अंगी का भासा को लागू किये जाने का भी रोत किया गया बैठक को संबोधित करते हुए अर्जुन महतो धरमनात महतो दीपक महतो रामजीत गंजु परदी पुराओं ने कहा कि जार्खन में भोजपूरी मगही अंगी का भासा को जवरम थोप कर जार्खन में रहने वाले लोगों की अस्मिता के साथ खिलवार किया जा रहा है जार्खन्डियों की हित के लिए सरकार को भासा विवाद सुल्जाते हुए तीनों भासाओं को हटाना चाहिए यदि सरकार जार्खन की आम जनता की बात नहीं सुनती तो उसका परिणाम भुगतना होगा बैठक के दोरान कहा गया कि जार्खन्ड में रहने वाले दूसरे परदेश के लोगों से कोई भी बात नहीं है 1932 का खतियान नियोजन निती जार्खन के युवाओं के लिए मांगा जा रहा है बैठक में निने लिया गया कि 27 फरवरी को 20 साल जलूस निकाला जाएगा यह जलूस सहीद निर्मल महतो चौक से लेकर राय चौक होते हुए राय बच्रा बस्ती होते हुए चार नंबर सहीद कृष्णा महतो चौक बच्रा पहुंचेगी बच्रा चौक पर ही मुखमंतरी है मंसूरन का पुतला दहन किया जाएगा इस बैठक में काफी संख्या में ग्रामीन उपस्ती किया जाएगा जार्कंड में बारी बासा को हताना होगा जार्कंड में बारी बासा को हताना होगा कर आएग के उनी सतवे सबतीस का खत्रा लागू करो और गुकरो है मर्चोर होस्तम्या है मर्चोर होस्तम्या हो झार्कंड कयसे लिए जार्कंड हो mejorar जार्कंड म PHP आंगीआ जिसमें अनेक तरह के मलब यहां के लोकल गाउजितने भी हैं होसीर, बचराबस्ती, नगड़ुगा, सीराम, बमने, मनातु, पुर्नीराय, राय, होईर, के सभी गरामीन, एक जूठ होके, हम लोग मघी भासा को हटाने के विशय में हम लोग एक बैठक रखे हैं, और इसका उग्र हम लोग एक डेट रखता हूं, और उसके बाद हम लोग बहुत बड़ा जुलूस का एक आयोजन करने जा रहे हैं, जय जारखांड, जय जारखांड आज इस राय बमने पंचाइद के जारखांडी सीव मंदीर के प्राँगन पर, जो पिछले दिनों से इस भासा विबात के लेकर के पूरे जारखांड, पूरे राज़ पर, अंधुलन चलम सीमा पर है, आज उसी भासा के बिरोध पर, खलारी प्राखांड के इस राय बमने गश्यूर। से को रूप रेखा तयार करके इस आंदलन को बिर्यद रूप से किया जाएगा मैं बता दू कि इस खालारी पर्खंड के बाद बुड़मू पर्खंड पर हम लोग सभी जगह पर इस कारीकरम को इस भासा बिरोध कर मिटिंग कर रहे हैं दिवाल लिखन कर रहे हैं और हम पर यह मुझत नंसे आकर किसी फे ना जातिवाद ना किसी लोग से लोग नहीं है तोस्का यूपी जब लूदय हैं ना मुईक्य से श्कुर भेशन से इस जए हम लुभ वाद हैं, जो भारी जो फासा यहा लागू किया गया है, उसको हटा दिवे और बिहार को हो चे यूपी को यहां आए आकर के जमीन लेकर के घर बना रहा उसका हम लोग बिरोध नहीं है बस हारखन का जो हम लोग का है मेल मुद्दा है नियोजन अगर हमारे 1932 खत्यावन लागू हो जाएगा तो हम लोग को नियोजन नियोजन के मतलब गया नोकरी प्र अगर धर को नामकरन हो चुका था जारखन बना जारखन का निती नहीं लगा जारखन को सब कुछ मिल नहीं पा रहा है तो हम ये चैनल के माधियम से सरकार को बताना चाहते हैं कि अब हर घर से एक निर्मल पैदा हुआ है और हो रहा है और इस आंदोलन को ऐसा उगर करेगा जो सरकार देखेगी अभी सरकार बाहर में बोलती है कि हम साथ में हैं, हम साथ में हैं सदन के अंदर कोई बात नहीं बोलती है सरकार जैसे लड़के हम लोग पुराने जमाना ची लेक आया है जारकंड को और हम लोग को पुर्वज लोग लड़के बनाया है जारकंड को और एक बार सब्सक्राइब बनाया से केंद्र में राज में पारित करें और इसको लागू करें अस्थानिय निती और बाहरी भासा को सीधे हटा यहां से हुआ हुआ जो हर्कंड में जार खंड में पारित करने का जो पुरानी राय के जितने भी अगल वगल में करें हम इस चैनल के माधियं से बताना चाहते हैं कि हर राज का गठन भासा को लेकर ने करके हुआ था जैसे मंगाली के लिए बंगाल का गठन किया गिया था और इसी तरह से हर एक राज का गठन भासा के लिए किया गिया था और जहरखन का भी हम लोग जो गठन किये थे हमारे जतने पूरवज है उनका खुन का बलिदान से जहरखन अलग हुआ था और जो सरकार वरतमान सरकार है इसक को थोपने का काम कर रही है तो हम लोग इसका कते बरदास नहीं करेंगे और इसको ले करके हम लोग आज इस पुराणी राई से तयारी चालू हुई है जो कि राची तक जाएगी और हम लोग जितने लोग यहां दीख रहे हैं सब नेत्रूत करता है और हमारे छेतर से पूरे टाज के का और पूरे केंदर का भीजली जलता है हमारे छेतर में कोईलय के जो ती है ऑगर गान सरकार इस बहासा को वापस नहीं है तो हम पूरे इस चेतर में जितने भी कोईला है, सब हम लोग बंद कर देंगे, बहुत जो रांदोलन करेंगे, हर जगा बिजली बंद करवा देंगे, यहां की आवाज केंदर तक उठेगी, यही हम सब को बोलना चाहते हैं, और जितने हमारे समर्थक अभी उपस्तित हैं, त है हिंजा भारत